नमस्कार, जय हिंद। पीएस एकेडमी से मैं हूं प्रदीप। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। तो दोस्तों, हम आज से पॉलिटी के लिए जो भी इस घटना चक्र में क्वेश्चन है उसको सॉल्व करेंगे, साथ में हम नोट्स भी पढ़ते जाएंगे। मैं आपसे एक विनम्र निवेदन करता हूं कि मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं आपको कोई भी चीज़ जो भी आप मेरे चैनल पे आपको मिलेगा वहां पर आपको रटाने की कोशिश नहीं की जाएगी, जैसा कि बहुत से चैनल दावा करते हैं कि ये रट लो बस यही आएगा। मैं आपको कोई भी चीज़ रटाने की कोशिश कभी नहीं करूँगा, आपको मैं समझाने की कोशिश करूँगा, एक अंडरस्टैंडिंग डेवलपमेंट करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, चलिए देखते हैं। देखिए, भारत का जो संवैधानिक विकास हुआ वो दो चरणों में हुआ। आपको पता है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद वो काफ़ी टाइम तक भारत में साम्राज्य विस्तार करती है, लेकिन उस पर जो ब्रिटिश की संसद है रेगुलेशन करती रहती है, वो प्रत्यक्ष रूप से भारत का नियंत्रण नहीं लेती है। लेकिन लेकिन अठारह सौ सत्तावन में जब विद्रोह हो जाता है तो ये उसको ब्रिटिश संसद को एक मौका दे देती है और वहीं पर से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन ख़त्म करके ब्रिटेन की सरकार पूरा नियंत्रण, भारत का जो भी नियंत्रण है वो अपने प्रत्यक्ष रूप से कंट्रोल में ले लेती है। तो इसको हम पढ़ेंगे एक सत्रह सौ तिहत्तर से अठारह सौ तिरपन तक का चरण और दूसरा पढ़ेंगे अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ सैंतालीस का चरण। ठीक है, तो दो चरणों में इस चीज़ का अध्ययन हम करेंगे। चलिए देखते हैं पहले पहला चरण, जब जिसे कहते हैं अठारह सौ तिरपन तक का जो काल है वो होगा कंपनी के अंतर्गत पारित अधिनियम। ये अधिनियम मैं बता दूं कि पारित किए जाते थे ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सत्रह सौ तिहत्तर का रे, रेगुलेटिंग एक्ट पहला एक्ट है जो कि कंपनी के लिए बनाया जाता है। किस लिए बनाया जाता है? कंपनी को रेगुलेट करने के लिए। रीज़न था इसके पीछे, ये मेंस का सवाल होता है कि क्यों आखिर इसी टाइम पर रेगुलेशन एक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट लाया गया। कहानी इसके पीछे ये है कि देखिए सत्रह सौ तिहत्तर तक आपको पता है कि सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर, सत्तावन में प्लासी, ये सब होने के बाद जो कंपनी थी भारत में एक बहुत बड़ा साम्राज्य स्थापित कर चुकी थी। ठीक है, उसको काफ़ी अर्निंग भी होने लगी थी। लेकिन कंपनी और वो कंपनी क्या करती थी, साढ़े बारह परसेंट अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड भी देती थी। लेकिन इस कंपनी ने ब्रिटिश पार्लियामेंट से कहा कि हमको दस लाख पाउंड का ऋण चाहिए। ठीक है, तब ब्रिटिश पार्लियामेंट सोचने लगी कि आखिर जो ब्रिटे जो कंपनी के अधिकारी हैं वो जब ब्रिटेन आते हैं तो इतना सारा पैसा लेकर आते हैं, तो कैसे कंपनी कह रही कि हम घाटे में चल रहे हैं। ठीक है, इसकी जांच के लिए कंपनी ने दो समिति बनाई। ठीक, उन दो समितियों की सिफारिश पर ही ब्रिटिश पार्लियामेंट ने सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट लाया और इसके तहत उसने लोन दे भी दिया, पंद्रह लाख पाउंड का दे दिया। ठीक है, लेकिन साथ में ये रेगुलेटिंग एक्ट भी लाया। ठीक है, अब यहीं से कम, ब्रिटिश पार्लियामेंट कंपनी पर रेगुलेट करना शुरू कर देती है। तो देखते हैं सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या-क्या चीज़ें की गई हैं। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में पहला पॉइंट है कि बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया। ठीक है, इस समय तक बंगाल प्रेसिडेंसी थी, वहाँ पर गवर्नर का शासन होता था।
और जो गवर्नर था उसको बना दिया गया बंगाल का ही गवर्नर जनरल। तो इस समय बंगाल का गवर्नर कौन था? वॉरेन हेस्टिंग्स, ठीक है। तो वॉरेन हेस्टिंग्स को ही कहा गया कि अब आप बंगाल के गवर्नर जनरल हो। तो अब आपसे सवाल पूछा जाए कि बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन? तो वॉरेन हेस्टिंग्स। और बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन? वॉरेन हेस्टिंग्स, क्योंकि वही व्यक्ति तो है जो पहले गवर्नर था और बाद में गवर्नर जनरल बना दिया गया, ठीक है। तो और देखिए यहाँ पर जब उसे गवर्नर जनरल बना दिया गया तो उसकी सहायता के लिए एक चार सदस्यीय कार्यकारी परिषद का भी गठन किया गया। इसमें कितने मेंबर थे? चार सदस्य थे, ठीक है। और साथ में ही उसे सैनिक और असैनिक शासन का भी अधिकार दे दिया गया। कहने का मतलब वो जो भारत में सेनाएं हैं उनका भी हेड वही होगा और जो भी पुलिस है उसका भी हेड वही होगा, ठीक है। और कुछ मामलों में यहाँ पर देखिए इससे क्या होता है, जो मद्रास और बम्बई की प्रेसिडेंसियाँ हैं उनका अधीक्षण करने का भी अधिकार दे दिया जाता है किसको? बंगाल के गवर्नर जनरल को। कहने का मतलब जो बंगाल का गवर्नर जनरल है उसका मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी पर अधिकार बढ़ा दिया गया, कंट्रोल बढ़ा दिया गया, ठीक है। यहीं से देखिए तो केंद्रीकरण की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। अभी आपको 1833 के चार्टर एक्ट में ये केंद्रीकरण की प्रक्रिया अपने सर्वोत्तम रूप में देखने को मिलेगी, ठीक है। अभी तो हम आगे देखेंगे। अब क्या हुआ, 1773 के इसमें दो पॉइंट हो गए इस रेगुलेटिंग एक्ट में। तीसरा पॉइंट है कि वह इसी एक्ट में एक सुप्रीम कोर्ट के गठन की स्थापना की बात की गई थी। और ये सुप्रीम कोर्ट कहाँ होता? कलकत्ता में, ठीक है। कलकत्ता में इसके गठन का प्रावधान किया गया और 1774 में इसकी स्थापना भी हो जाती है। इसमें एक मुख्य न्यायाधीश जिसका नाम था एलिजा एम्पे इम्पे और तीन अन्य न्यायाधीश थे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए कंपनी के जो कर्मचारी थे उन पर निजी व्यापार करने और भारतीयों से उपहार लेने पर प्रतिबंध लगा दिया गया, ठीक। इससे क्यों लगाया गया ये सब चीज़ें? क्योंकि यहीं वो करप्शन करने का मौका मिलता था, ठीक है। क्योंकि कंपनी के जो अधिकारी थे वो कंपनी के व्यापार पर ध्यान कम देते थे और अपना निजी व्यापार करने में वो ज़्यादा इंटरेस्ट लेते थे। इस वजह से वॉरेन हेस्टिंग्स ने क्या किया, उनके निजी व्यापार करने पर प्रतिबंध लगा दिया और कहा कि आप भारतीयों से कोई उपहार नहीं ले सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ब्रिटिश सरकार ने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो कंपनी की गवर्निंग बॉडी थी उसके माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण स्थापित कर लिया। इसके बाद आता है 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के बाद सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। ये पिट वहाँ के प्रधानमंत्री थे ब्रिटेन के तत्कालीन, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या हुआ, आपको पता है कि कंपनी थी, उसके शेयर होल्डर्स थे, तो उन्हें कहा गया कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, ठीक है। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो शेयर होल्डर्स थे वही डायरेक्टर्स का चुनाव करते थे, तो जो डायरेक्टर्स चुने गए उन्हें कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स कहा गया। और देखिए यहाँ पर तो अब जब विलियम पिट के टाइम में जो पिट्स इंडिया एक्ट आया, यहाँ पर एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया, ठीक है। बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया। इससे क्या हुआ, इससे जो कंपनी का काम था उसे डिवाइड कर दिया गया। किस कैसे डिवाइड किया गया? राजनीतिक और व्यापारिक कार्यों में, ठीक है, राजनीतिक और व्यापारिक कार्यों में। तो देखिए यहाँ पर जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर था उसे कहा गया जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर था, यहाँ देखिए जो निदेशक मंडल था, मतलब कोर्ट ऑफ डायरेक्टर था, उसे कंपनी के व्यापारिक मामलों के अधीक्षण की अनुमति दी गई। ठीक है, उस कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को कहा गया कि अब आप केवल व्यापार करो और जो वहाँ पर राजनीतिक शासन है, जो राजनीतिक मामले हैं, उनके प्रबंधन के लिए हम बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन कर रहे हैं। ठीक है, तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किस एक्ट के तहत हुआ? पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। ठीक है, अब आगे चलते हैं। फिर देखिए यहाँ पर एक प्रावधान आता है सत्रह सौ छियासी में। सत्रह सौ छियासी में जो सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट था, इसी की कमी को दूर करने के लिए ये एक्ट लाया गया था। इसमें क्या किया गया, जो सत्रह सौ छियासी के अधिनियम में गवर्नर जनरल को विशेष परिस्थितियों में अपने परिषद के निर्णय को निरस्त करने अथवा लागू, यहाँ पर देखिए लागू करने का अधिकार दे दिया गया। मैंने कहा कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में एक काउंसिल भी बनाई गई थी गवर्नर जनरल को मदद के लिए, बताया था आपको। ठीक है, उसकी मदद के लिए ये जो काउंसिल बनाई गई थी, तो इसमें जो निर्णय होते थे बहुमत से होते थे, क्योंकि चार सदस्य हो गए और गवर्नर जनरल एक पाँच, पाँच मेंबर हो गए, तो जो निर्णय यहाँ होते थे वो बहुमत से होते थे। ठीक, लेकिन सत्रह सौ छियासी में ये कहा गया कि निर्णय भले ही चाहे जो बहुमत से हो जाए, लेकिन गवर्नर जनरल को विशेष परिस्थितियों में जो भी परिषद ने निर्णय लिया है उसको वो निरस्त भी कर सकता है, चाहे वो बहुमत से ही लिया गया निर्णय क्यों ना हो। ठीक है, तो सत्रह सौ छियासी का अधिनियम इसीलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। चलिए आगे चलते हैं। इसके बाद आता है सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट। यहाँ पर एक चीज़ पॉइंट और है, गवर्नर जनरल को प्रधान सेनापति की शक्तियाँ भी दे दी गई। ठीक है, ये दोनों अधिकार किसको मिल जाते हैं? लॉर्ड कॉर्नवालिस को। कॉर्नवालिस को ही लाने के लिए एक्ट मुख्यतः लाया जाता है। ठीक है, क्योंकि कॉर्नवालिस कह रहा था कि मैं गवर्नर जनरल भी रहूँगा और मैं सेनापति भी रहूँगा। ठीक, और जो ब्रिटेन था वो भेजना भी चाह रहा था कॉर्नवालिस को, तो इसी उद्देश्य से कॉर्नवालिस के लिए ये संशोधन किए गए थे। इसके बाद देखिए मैं बता दूं आपको कि इसके बाद अब आपको चार चार्टर एक्ट मिलेंगे। सत्रह सौ तिरानवे हर बीस साल पे मिलेंगे। सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट, अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट, अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट और अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। ठीक है, इसके बाद चार्टर एक्ट नहीं आते, टोटल चार चार्टर एक्ट आते हैं, हर बीस साल पे आते हैं। देखिए अब एक एक चार्टर एक्ट के बारे में बात करते हैं। सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट, इसमें क्या कहा गया, जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी उसने कहा कि कंपनी अगले 20 साल तक शासन और करे। हर चार्टर एक्ट में वो यही बात कहती है, लेकिन एक चार्टर एक्ट को छोड़ करके। अभी देखेंगे हम सत्रह सौ तिरानवे में एक प्रावधान मुख्यतः यही था कि कंपनी अगले 20 साल तक शासन करे। अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट आ जाता है, इसमें इसमें ये इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट में पहली बार भारतीयों की शिक्षा के लिए प्रति वर्ष एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया, लेकिन ये खर्च नहीं किया जाता क्योंकि उसी समय से विवाद होने लगता है कि आखिर ये जो एक लाख रुपए खर्च किए जाएं कैसे खर्च किए जाएं, अंग्रेजी शिक्षा पर दी जाए, खर्च किया जाए, या जो भारतीयों की परंपरागत शिक्षा है, संस्कृत संस्कृति वाली पढ़ाई है उस पर खर्च किया जाए, इनकी भाषा क्या हो, हम अंग्रेजी में शिक्षा दें या फिर इनकी जो क्षेत्रीय भाषा है उस पर दें।
ठीक है, ये 1834 तक खर्च नहीं होता, लेकिन 1834 में जब मैकाले आता है, मैकाले मान्यूट आता है, तो उसके बाद ये पैसा खर्च होने लगता है। ठीक है, जब अंग्रेजी को वरीयता दी, दे दी जाती है तो उसके बाद से ये हर वर्ष एक लाख रुपए खर्च शुरू होने शुरू हो जाते हैं। ठीक, दूसरा पॉइंट कि 1813 के ही चार्टर एक्ट में कंपनी के भारतीय व्यापार के एकाधिकार को ख़त्म कर दिया गया, लेकिन लेकिन चीन के साथ व्यापार और चाय का व्यापार को छोड़ करके। कहने का मतलब देखिए, अभी तक जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ब्रिटेन से और और, और भी कोई कंपनी भारत नहीं आई थी, सिवाय एक कंपनी के, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, वही भारत से व्यापार कर सकती थी, तो उसका भारत के व्यापार पर एकाधिकार था। लेकिन देखिए 1813 का पीरियड वो है, 1800 का, इस समय ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हो रही थी। ठीक है, दूसरी बात, नेपोलियन इस समय नेपोलियन का उदय हो रहा था। नेपोलियन ने अपनी महाद्वीपीय व्यवस्था के तहत ब्रिटेन को बाध्य कर दिया था कि वो और किसी अन्य देश से व्यापार ना कर पाए। ठीक, तो ब्रिटेन के जो उद्यमी थे परेशान हो चुके थे, अब उनका प्रोडक्शन बढ़ रहा है, ठीक है, वहाँ पर, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि हम बेचें कहाँ अपना सामान, तो उन्हें भारत दिखा एक मार्केट के रूप में। तब वहाँ के जो उद्यमी थे उन्होंने सरकार पर दबाव डाला कि अब आपको जो ईस्ट इंडिया कंपनी का आपने व्यापारिक एकाधिकार बना रखा है इसको ख़त्म करिए। ठीक है, तो 1813 के चार्टर एक्ट में इस व्यापारिक एकाधिकार को ख़त्म किया गया। लेकिन ब्रिटेन ने कहा कि चीन के साथ जो भी व्यापार हो रहा है अभी वो केवल ईस्ट इंडिया कंपनी ही करेगी, और जो चाय का व्यापार है वो चाहे जहाँ से होता हो, चाहे भारत से होता हो, चाहे कहीं से भी होता हो, उसके लिए भी अभी ईस्ट इंडिया कंपनी ही व्यापार करेगी। ठीक है, चलिए आगे चलें। लेकिन एक चीज़ और है, 1813 के चार्टर एक्ट में ही यहीं से ईसाई मिशनरी भी भारत में एंट्री करते हैं। ठीक है, ईसाई मिशनरियों को भी भारत में आने का मौका मिलता है। इसके पीछे भी रीज़न है। अब देखिए आप, जैसे किसी देश में जीन्स ना चलती हो और वहाँ पर आप जीन्स का एक्सपोर्ट करें, तो क्या वहाँ आपकी जीन्स की डिमांड होगी? बिल्कुल नहीं होगी। ठीक है, अब देखिए 1813 के चार्टर एक्ट में कह दिया गया कि अब ब्रिटेन के कई व्यापारी, मतलब जो भी व्यापारी हैं वो व्यापार कर सकते हैं भारत से, लेकिन भारत के लोग सामान उनका खरीदेंगे क्यों अगर उनको पसंद नहीं है तो? तो आखिर उनकी पसंद को भी तो ब्रिटेन की चीज़ों के पसंद के अनुसार मोड़ना पड़ेगा। समझ रहे हो ना आप इस चीज़ को कि जैसे भारतीयों को जब तक ब्रिटेन की चीज़ पसंद नहीं आएगी वो लोग क्यों खरीदेंगे, जब खरीदेंगे नहीं तो उनका व्यापार तो घाटे करेगा हमेशा। ठीक है, तो इसी वजह से ईसाई मिशनरियों को अब भारत में एंट्री करवा दिया गया कि ये ईसाई मिशनरी क्या करेंगे, जा कर के वहाँ पर ईसाइयत का प्रचार प्रसार करेंगे, लोगों को ईसाई धर्म में कन्वर्ट करवाएँगे। जब ईसाई धर्म में कन्वर्ट होंगे तो उनका रुचि भी तो चेंज होगी। उनकी रुचि क्या होगी? भारतीय वस्तुओं से चेंज होकर के वो ब्रिटिश वस्तुओं पे जाएगी। जब ब्रिटिश वस्तुओं पे जाएगी तो वो ब्रिटेन की चीज़ों का यूज़ करना शुरू कर देंगे। ठीक है, इससे क्या होगा? इससे व्यापार में वृद्धि होगी, ठीक है। तो ये 1813 का चार्टर एक्ट था। अब आगे चलें, 1833 का चार्टर एक्ट। 1833 के चार्टर एक्ट में बंगाल के गवर्नर जनरल को ही भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया और इस समय कौन था? विलियम बेंटिक, ठीक है। तो विलियम बेंटिक कौन हुआ? भारत का पहला गवर्नर जनरल और बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल। क्लियर है, ठीक है। और यहीं पर देखिए, देश की शासन प्रणाली का केंद्रीकरण भी कर दिया गया। यहाँ पर जो मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी थी उसको पूरी तरीके से भारत के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया जाता है, ठीक है। अब आगे चलें, बेंटिक भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ, कंपनी के समस्त व्यापारिक कार्य खत्म कर दिए गए। अब उसे भविष्य में क्या करने थे? केवल राजनीतिक कार्य ही करने थे, क्योंकि इस समय तक आप देख रहे हो 1833 के पीरियड तक कंपनी भारत में एक बहुत बड़ा साम्राज्य खड़ा कर चुके थे। गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी उसमें एक कानूनी सदस्य के रूप में सम्मिलित किया गया किसको? मैकाले को। यही वो मैकाले है जिसने भारत में अंग्रेजी शिक्षा के प्रमोट के लिए काम किया है, ठीक है। तो चौथा सदस्य कानूनी सदस्य के रूप में मैकाले को शामिल किया जाता है। अब देखिए इस एक्ट में क्या हुआ, इस एक्ट में अब चूंकि जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उसे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया, तो अब वो भारत का गवर्नर जनरल जो है वो पूरे भारत के लिए कानून बना सकता था, ठीक है। चलिए आगे चलें, अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट में विधायी शक्तियों को कार्यपालिका शक्ति से अलग करने की व्यवस्था की गई। अब देखिए यही वो चार्टर एक्ट है जिसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कहा कि अब आप जब तक हम चाहेंगे तब तक आप शासन करेंगे। इससे पहले मैंने कहा था आपको कि सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट से ब्रिटिश पार्लियामेंट हर बार कहती थी कि आप अगले बीस साल तक शासन करो, फिर तेरह में कहा अगले बीस साल तक शासन करो, तैंतीस में कहा अगले बीस साल तक शासन करो, लेकिन तिरपन में कहा कि जब तक पार्लियामेंट चाहेगी तब तक आप शासन करोगे, जब वो चाहेगी कि अब आप शासन नहीं करोगे तो नहीं करोगे, ठीक है। तो और इसी बीच में हो जाता है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह और अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश पार्लियामेंट कंपनी का शासन खत्म कर देती है और वहाँ की महारानी के हाथ में पूरा नियंत्रण आ जाता है, ठीक है। अठारह सौ तिरपन के ही चार्टर एक्ट में विधि निर्माण के लिए एक केंद्रीय विधान परिषद का गठन किया जाता है। दूसरी बात, सिविल सेवाओं की, आ, सिविल सेवकों की भर्ती और उनके चयन के लिए खुली प्रतियोगिता का शुभारंभ किया जाता है। इससे पहले जो कंपनी के अधिकारी, सिविल सेवक का मतलब यहाँ आप समझ रहे हैं जो कंपनी के अधिकारी थे, ठीक है, जो कंपनी में काम करने वाले अधिकारी थे उन्हीं को सिविल सेवक कहा गया था। पहले इनकी भर्ती होती थी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के द्वारा, ठीक है, लेकिन अब कहा गया कि अब इसके लिए एग्ज़ाम होगा, खुली प्रतियोगिता होगी, उसके माध्यम से ये सिविल सेवकों की भर्ती और चयन किया जाएगा। तो ये रहा नोट्स। मुझे उम्मीद है नोट्स आपको समझ में आ गया होगा, तो क्वेश्चन करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। चलिए क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं जल्दी से। आ, किस अधिनियम में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, क्लियर है। एलिजा इम्पे इसके प्रधान प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे, ये चीज़ें मैं बता चुका हूँ। आप नोट्स अच्छे से समझ लिए हैं तो बिल्कुल भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है, ठीक है।
देखिए यहाँ पर नियंत्रण परिषद, नियंत्रण परिषद का मतलब बोर्ड ऑफ कंट्रोल। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया पिट्स सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किसके तहत की गई? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत। ईसाई मिशनरियों को कब भेजा गया? 1813 में। और गवर्नर जनरल की परिषद में कानूनी सदस्य की नियुक्ति किसके तहत की गई? चार्टर एक्ट 1833। ये क्लियर है, इसको मैच करवाना था तो मैच करवाने में बहुत प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ऐसे सवालों को करना बहुत आसान भी है मैच करवाने के लिए। जैसे देखिए थोड़ा सा मैं इसको क्लियर कर दूं, यहाँ देखिए अब जैसे नियंत्रण परिषद की स्थापना आपको पता है कि सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत हुई, तो ए का दो, ए का दो कहाँ पर है? ये यहाँ पर है, तो बी और डी ही हो सकते हैं, ठीक है, बी और डी हो सकते हैं। और आगे देख लेते हैं सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, तो बी का वन हो गया, बी का वन, तो दो एक, यहाँ पर दो चार है, तो अब यही ऑप्शन आपका हो जाएगा बी, ठीक है। आगे चलते हैं। किस एक्ट ने भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? वो था 1833 का चार्टर एक्ट, ठीक ठीक है। इसी चार्टर एक्ट में कहा गया था कि किसी भी भारतीय अथवा क्राउन की देशज प्रजा को अपने धर्म, जन्मस्थान, वंशानुक्रम, वर्ग अथवा इनमें से किसी एक कारणवश कंपनी के अधीन किसी स्थान, पद, सेवा के अयोग्य नहीं माना जाएगा, ठीक है। इसमें कह दिया गया था कि किसी भी भारतीय को या फिर जो क्राउन की देशज प्रजा है उनको उनके धर्म के आधार पर या किसी भी आधार पर कंपनी में नौकरी से वंचित नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा चैप्टर वन का था जो हमने बात किया। ये अभी तक हमने देखा अठारह सौ अट्ठावन से पहले का। अगले चैप्टर में हम देखेंगे जब भारत में अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश ताज का नियंत्रण हो जाता है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा दोस्तों, और मैं ऐसे ही आपको समझाते हुए सारी चीज़ें करवाऊंगा, और मुझे उम्मीद है कि ये चीज़ें आपको समझ में भी आ रही होंगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन प्लीज़ अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, डिसलाइक भी कर सकते हैं, ताकि मैं अपनी कमी कमज़ोरी को दूर करता रहूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep smiling.